Hello friends, AIPMT NEET 2013 newtonlawsofmotion and friction के इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है थ्री ब्लॉक्स हैं जिनके masses m, 2m और 3m है और वो कनेक्टेड हैं स्ट्रिंग से, जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि एक अपवर्ड फोर्स F लगाया जाता है मास m के ब्लॉक पर, जिससे कि सभी मासेज ऊपर की तरफ मूव करते हैं कांस्टेंट स्पीड v से। तो हमसे पूछा है कि बताइए net force block of mass 2m कितना होगा, g दिया हुआ है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है इसको करने के दो तरीके हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि व्हाट इज़ द शॉर्टेस्ट तरीका जिससे कि आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। क्वेश्चन में आपको दिया है कि ये जो ब्लॉक का सिस्टम है, इस सिस्टम पर आपने फोर्स F लगाया है और सिस्टम कांस्टेंट स्पीड v से मूव कर रहा है। तो देखिए अगर इस पूरे सिस्टम के लिए मैं लगाता हूं equation of Newton second law, on applying equation of Newton's second law, system पे अगर हम न्यूटन सेकेंड लॉ सीधे ही लगा देते हैं तो न्यूटन सेकेंड लॉ सिस्टम के लिए क्या कहता है, summation of all forces on system is equal to mass of system acceleration of system. तो यहाँ पर एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम कितना है, एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम हमें दिया हुआ है ज़ीरो, क्योंकि वेलोसिटी ऑफ सिस्टम हमें दिया हुआ है कांस्टेंट। कांस्टेंट वेलोसिटी से सिस्टम मूव कर रहा है ऊपर की तरफ, यानी बॉडी पर जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं, सिस्टम पे जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं, उन सभी का वेक्टर सम क्या हो गया, ज़ीरो। इसका मतलब आपके जो भी ब्लॉक्स यहाँ पर हैं, जैसे F1 पे मैं बात करूं तो वन ब्लॉक पे जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं उन सभी का वेक्टर सम क्या हो जाएगा, ज़ीरो। टू पर जो फोर्सेस लग रहे हैं सारे, उन सभी का वेक्टर सम मिलाकर क्या हो जाएगा, ज़ीरो। और तीसरा जो ब्लॉक है उस पर भी जितने फोर्सेस लग रहे हैं उन सबका सम मिलाकर क्या हो जाएगा, ज़ीरो। क्योंकि सिस्टम का एक्सेलरेशन ज़ीरो है इसलिए सिस्टम पर नेट फोर्स ज़ीरो है। So every part of system, every part of system will remain in equilibrium. System का सभी पार्ट्स जो हैं वो किस में रहेंगे, इक्विलिब्रियम पे रहेंगे, सभी जगह नेट फोर्स क्या रहेगा, ज़ीरो। सो इस क्वेश्चन का आंसर सेकंड ब्लॉक के लिए नेट फोर्स ज़ीरो ये होगा। अब ये तो मैंने आपको बताया शॉर्टेस्ट वे इस क्वेश्चन को करने का, जिसमें कि आपको प्रैक्टिकली कोई कैलकुलेशन नहीं करना पड़ा, कोई एफबीडी नहीं बनाना पड़ा, केवल कंसेप्ट्स की स्ट्रेंथ इतनी थी कि हम समझ गए कि आंसर कितना है। अब अगर आप इसका डिटेल सोल्यूशन चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरे बाकी videos देखिए जो आज मैं अपलोड में डालूंगा। इसके अलावा अगर आप मेरे सॉल्यूशंस के टेक्स्ट फॉर्मेट देखना चाहते हैं, यानी आप उन्हें रिटर्न फॉर्म में देखना चाहते हैं, हर बार आपको नहीं लगता कि आपको वीडियो देखना चाहिए, आपको कई बार मेरे सोल्यूशन को रेफ़र करना है, तो आप मेरे टेक्स्ट सोल्यूशन Question Nahi Banta मेरे ब्लॉग पर भी देख सकते हैं। आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो कांटेक्ट भी कर सकते हैं, Facebook page और इंस्टा पे ज्वाइन कर सकते हैं।